बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। मानव के जीवन में बहुत सारे तरीके के ऋण होते हैं और उसमें से एक ऋण ऐसा होता है जो संतान की उत्पत्ति के बाद ही उतर सकता है, चाहे वो पुत्र हो चाहे वो पुत्री हो। आज हम आपको बताएँगे कि ज्योतिष में कौन सा ग्रह संतान सुख के लिए जिम्मेदार होता है और संतान सुख के लिए जिम्मेदार होने की वजह से किस तरीके का असर उसका जिंदगी पर पड़ता है। सबसे पहले ये जानते हैं कि शनि किस तरीके से संतान प्राप्त करने में या संतान होने में बाधा उत्पन्न करता है। देखिए, शनि जो है वो संतान होने में विलंब करवा देता है। शनि का मतलब जो धीमे धीमे चले, शनि को मंद भी कहते हैं। यानी शनि चीजों को डिले करता है और बिना वजह के, बिना कारण के विलंब करवा देता है। लड़के और लड़की, पति पत्नी दोनों की रिपोर्ट्स ठीक होती हैं, सब कुछ ठीक होता है, लेकिन बिना वजह के विलंब हो जाता है। कारण होता है शनि। और कभी-कभी कोई गंभीर स्वास्थ्य की समस्या भी हो जाती है, खास तौर से फेलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज पैदा होती है शनि की वजह से। ऐसा देखा गया है कि महिलाओं का जो फेलोपियन ट्यूब है वहां पे ब्लॉकेज पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से संतान नहीं हो पाती। कभी-कभी किसी शाप की वजह से या किसी कर्म की वजह से शनि संतान बाधा देता है। देखिए, कर्म का जो बंधन है, कर्म का जो फल है, वो अमोघ है। जो आपने किया है वो आपको भुगतना पड़ेगा, आप उससे बच नहीं सकते। तो कभी-कभी व्यक्ति कुछ ऐसे कर्म कर देता है जाने अनजाने, जिसकी वजह से जीवन में बाधा आती है, या कुंडली में कुछ ऐसा शाप होता है या दोष होता है जिसकी वजह से संतान होने में दिक्कत आती है। अब ये जानते हैं कि कौन से ऐसे कर्म होते हैं, कौन से ऐसे कार्य होते हैं जिसकी वजह से शनि संतान में बाधा देता है। देखिए, अगर आप हरे वृक्ष कटवाते हैं, खास तौर से पीपल या बरगद कटवाते हैं, बिना वजह के, केवल सुंदरता बढ़ाने के लिए आप पीपल कटवा देते हैं, बरगद कटवा देते हैं, तो ये महापाप की श्रेणी में आता है और इसकी वजह से संतान आगे नहीं हो पाती। बिना वजह के आप गर्भपात करवा देते हैं, आपको संतान नहीं चाहिए, आपको लगा कि संतान बेवजह आ गई, आपने अबॉर्शन करवा दिया।
आपने अपनी सुविधा को देखा और एबॉर्शन करवा दिया। देखिए, कारण अगर है एबॉर्शन का कि बच्चा जो गर्भ में है वो डेवलप नहीं कर पा रहा है या जो माता है उसकी आयु पे संकट आ गया है, तो एबॉर्शन करवाना एक लॉजिकल बात है, एक तार्किक बात है। लेकिन बिना वजह के अगर आप एबॉर्शन करवाएंगे तो निश्चित रूप से संतान होगी नहीं, और अगर होगी तो जीवन में कष्ट का कारण बनेगी। अपने बुजुर्गों और महिलाओं का अनादर करने से भी संतान होने में दिक्कतें आती हैं। जो आपके घर के बड़े बुजुर्ग हैं या घर की, समाज की, आपके साथ में काम करने वाली महिलाएं हैं, इनका अनादर करने से भी दिक्कत आती है। जो लोग घर के मुख्य द्वार के आसपास केले का पौधा लगा देते हैं, उनके घर में भी संतान उत्पत्ति में, संतान होने में निश्चित रूप से दिक्कतें, निश्चित रूप से बाधाएं आती हैं। अब आपके उपायों पर चर्चा करते हैं। अगर आपको बिना किसी कारण के संतान नहीं हो पा रही है, पति पत्नी की मेडिकल रिपोर्ट ठीक है, सब कुछ ठीक है, संतान चाहते भी हैं, प्रयास कर भी रहे हैं, फिर भी संतान नहीं हो पा रही है, तो क्या उपाय करेंगे? पति पत्नी एक साथ संतान गोपाल का अनुष्ठान करवाएं। संतान गोपाल का एक विशेष अनुष्ठान होता है, ये पति पत्नी एक साथ करवा ले। हर बृहस्पतिवार का उपवास रखें और रोज सवेरे पति भी और पत्नी भी गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। साथ ही साथ पति और पत्नी अपनी तर्जनी उंगली में, अपनी इंडेक्स फिंगर में एक सोने का या पीतल का छल्ला धारण करें। शनिवार की शाम को पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक जरूर जलाएं। अगर ये काम पति पत्नी करना शुरू कर दें, इसमें से दो काम सबसे अहम है। एक तो ये है कि पीतल या सोने का छल्ला पहन लें और दूसरा काम ये है कि संतान गोपाल अनुष्ठान करवा दें, शनिवार को दीपक जलाते रहें, तो ऐसा करने से संतान की प्राप्ति जल्दी से जल्दी संभव हो जाएगी।